वेलकम गाइस, कैसे हैं? आशा है अच्छे होंगे। साथियों, PHP में आज हम सीखेंगे अरे flip function और अरे चेंज की केस फंक्शन। देखिए किस प्रकार काम करते हैं। array flip function काम करता है यदि हमने किसी वैल्यू को की में कन्वर्ट कराना है और की को वैल्यू में कन्वर्ट कराना है, तब हम array flip function का यूज़ करेंगे। या फिर हमने कभी भी किसी वैल्यू या किसी की का केस चेंज कराना है तो उसके लिए हम चेंज की केस फंक्शन यूज़ करेंगे। तो प्रैक्टिकली करके देखते हैं इसमें, तो इस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मनोज कुमार और आप देख रहे हैं computer Gyan Guruji चैनल। तो चलिए सीख लेते हैं। तो यहाँ पे एग्जाम्पल के लिए मैंने जो लास्ट वीडियो में आपको बताया था वही फाइल ओपन करिए, जहाँ पे मैंने आपको अरे चंक और अरे कॉलम का फंक्शन बताया था, है ना। तो वेरिएबल हम यही रखेंगे। हमने यहाँ पे एसोसिएटिव अरे लिया है इस वेरिएबल के अंदर, और यहाँ पे हमने क्या करना है, हमने जो एप्पल और इसके रेट इधर दिए हुए हैं, हम ये चाहते हैं कि इनको हमने स्वैप कराना है, यानी कि फ्लिप कराना है। रेट तो हमारे पहले आए और जो की है उनके नाम है वो हमारे बाद में आए, कुछ इस प्रकार से। तब हम यूज़ करेंगे यहाँ पे array flip function का। तो यहाँ पे सबसे पहले इसके अंदर एक ही पैरामीटर आएगा, तो बाकी के पैरामीटर मैं यहाँ से हटा देता हूँ। सिर्फ यहाँ पे हम वो वेरिएबल पास करेंगे जिस नाम से हमने वेरिएबल लिया है। यहाँ पे हमने रेट के नाम से वेरिएबल लिया है, रेट यहाँ पे हमने लिख लिया है। और तो यहाँ से मैं अरे चंक फंक्शन को हटा देता हूँ और चंकी की जगह मैं करता हूँ फ्लिप। ठीक है, अरे फ्लिप करेंगे, इसको हम सेव करा देंगे। प्रिंट मैंने पहले करा ही रखा है, प्रिंट हमने न्यू को करा रखा है। ठीक है, न्यू अरे ये एक नया अरे बना के देगा हमको। और वापस अपनी फाइल पे आते हैं और इसको हम रन कराते हैं यहाँ पे। तो देखो ये यहाँ पे इसने इसके रेट को जो वैल्यू डली थी वो हमारे फर्स्ट की के अंदर ले आया और जो की थी वो वैल्यू के अंदर ले गया। तो इस प्रकार से यदि हमने कभी अपनी की और वैल्यू को फ्लिप कराना है या स्वैप कहें तो हम array flip function का यूज़ करेंगे। इसके विपरीत यदि आपने अरे के अंदर वैल्यू डाली है, जो भी की डाली है या वैल्यू डाली है, वो हमने नहीं पता किस केस में डाली है, वो अपर केस में है, प्रॉपर में है, लोअर केस में है, हमने उनको लोअर केस में यहाँ पे रखना है। तब हम यहाँ पे यूज़ करेंगे function अरे चेंज की केस का, राइट। इसके अंदर थोड़ा सा ध्यान से देखना, यहाँ पे यदि हम सिर्फ रेट रहने देते हैं, यहाँ पे मिनिमम दो पैरामीटर आएंगे। यदि हम ओनली एक ही यही रहने देते हैं, बाकी हम दूसरा पैरामीटर नहीं लेते हैं, तो ये फंक्शन बाय डिफ़ॉल्ट जो भी हमारी वैल्यू है या की है उनको लोअर केस में कर देगा। हम सेव करा के रिफ्रेश करा लेते हैं यहाँ पे, तो देखो यहाँ पे हमारे ये टाइटल केस थे और ये सारे अब यहाँ पे लोअर केस चेंज हो चुके हैं। और इसके अंदर हम सेकंड पैरामीटर के रूप में सिर्फ दो ही केस ले सकते हैं, अपर केस और लोअर केस। तो लोअर तो बाय डिफ़ॉल्ट भी आ जाता है, हम अपर केस यूज़ करेंगे। उसके लिए लिखने का तरीका देखिए, मैं यहाँ पे करता हूँ केस अंडरस्कोर अपर, राइट। हमने इसको अपर केस में करना है और यहाँ पे जो हम पैरामीटर लिखेंगे वो भी अपर केस के अंदर ही टाइप करेंगे, ना कि लोअर केस के अंदर या सेंटेंस केस के अंदर। इसको हम सेव कराते हैं और यहाँ पे रिफ्रेश कराएंगे वापस से। तो अब देखो जो भी हमारे यहाँ पे की जितने भी हमारे जिस भी केस के अंदर थी वो सारी अब हमारी अपर केस के अंदर यहाँ पे आ जाएंगी। या फिर यहाँ पे हमने अपर केस ले रखा है, मैं यहाँ पे बनाना को अपर केस करता हूँ, राइट, सेव करा देते हैं। तो फिलहाल तो ये अपर केस ही रहेगा। देखो रिफ्रेश कराते हैं, हमने लोअर केस में कराना है। यदि कोई अपर केस में हमने लिखा हुआ है किसी भी अरे के अंदर, तो लोअर केस में कराने के लिए लिखने का टाइप हमारा कैपिटल ही रहेगा और चेंज, चेंज कह रहा हूँ, केस अपर की जगह हम यहाँ पे करेंगे लोअर, राइट। सेव कर देते हैं, रिफ्रेश कराएंगे तो देखो सारे हमारे लोअर केस में हो जाएंगे, जबकि ये हमने यहाँ पे अपर केस में लिखा था, राइट। तो इस प्रकार से काम करते हैं हमारे अरे फ्लिप और अरे चेंज की केस फंक्शन। ओके,
तो I hope video आपको जरूर अच्छा लगा होगा। इसी प्रकार अच्छी अच्छी वीडियो देखते रहने के लिए हमारे साथ बने रहें। हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें, हमें लाइक करें और यदि नए हैं आप हमारे चैनल पे तो हम सब्सक्राइब जरूर कर लें।